सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पे। और आज मैं आपको वीडियो में बताना चाहूँगा Realme one के स्पेसिफिकेशन के बारे में, उसकी जो भी डिवाइस की खासियत है। और ये डिवाइस मैंने ज़्यादा से ज़्यादा तीन हफ्ते इस्तेमाल कर लिया और डिवाइस की खासियत मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। और क्या आपको ये डिवाइस ख़रीदना चाहिए कि नहीं ख़रीदना चाहिए। आपने हालांकि यूट्यूब पे सारे बहुत सारे वीडियो देख लिए होंगे, पर मेरी जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा जो ऑप्शन है, मेरे जो व्यूज़ है डिवाइस के बारे में आपको ज़रूर शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि हालांकि मैं मेरा प्राइमरी डिवाइस है, मैं इस्तेमाल भी करता हूँ और इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन है आपके जो काम में आएगी। तो जैसे कि आपको मैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बताना चाहूँगा, हीलियो जो भी है डिवाइस Realme one के बारे में। और ये जैसे कि ये फेस अनलॉक है, तो मैं अगर मेरे फेस की तरफ देखता हूँ तो ये अनलॉक हो जाता है। फेस अनलॉक हो जाने के बाद इस डिवाइस के अंदर अगर मैं सेटिंग में जाता हूँ इस डिवाइस के अंदर, तो इस सेटिंग में जाने के बाद आपको अबाउट फ़ोन करके करना होगा अगर उसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में अगर जानना है तो। तो जैसे मैं अगर अबाउट फ़ोन के अंदर ऑप्शन में जाता हूँ कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें जो जो वर्जन I O S के सपोर्ट कर रहा है version five point four five point zero है और इसमें सिक्स जी बी की रैम सपोर्ट करती है, one twenty eight G B in, in जो भी इनबिल्ट स्टोरेज है और एक्सपांडेबल आप टू फिफ्टी सिक्स तक कर सकते हैं। और इसमें Helio P sixty की processor है, हालांकि ये बहुत ही बेहतरीन processor है। अगर आप ये अगर processor आप इस्तेमाल करना चाहते हैं किसी भी अगर मिड रेंज डिवाइस के साथ, तो ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा। क्योंकि बेस्ट ऑप्शन मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि इस डिवाइस में जितने भी खासियत है इस्तेमाल करने के, अगर आप कोई भी बेस्ट एप्लीकेशंस अगर आप ओपन करते हो आपके डिवाइस के अंदर, मान लीजिए कि अगर मुझे कोई हैवी गेम लोड करना है मेरे डिवाइस के अंदर, कि अगर पबजी गेम है, अगर ये पबजी गेम अगर मैं ओपन कर रहा हूँ मेरे डिवाइस के लिए, हाँ हाँ मैं मानता हूँ कि मिड मीडियम सेटिंग के अंदर बेहतरीन गेम चलती है पबजी गेम। और कोई भी अगर आप गेम खेलना चाहते हैं जैसे कि एसफाल्ट एट गेम है, कोई भी गेम है, तो ये डिवाइस के अंदर काफ़ी बेहतरीन चलेगी। अगर एक मिड रेंज फ़ोन अगर मैं पंद्रह हज़ार के बजट में अगर बताना चाहता हूँ, जिसमें आपको गेमिंग एक्सपीरियंस चाहिए, प्लस यूसेज परफॉर्मेंस चाहिए, प्लस बैटरी बैकअप चाहिए, प्लस कोई भी आप चीज़ अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो ये डिवाइस मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। क्योंकि मैंने तीन हफ्तों के इस्तेमाल के बाद मुझे तो कोई भी इस डिवाइस के अंदर कोई लैग फील नहीं हुई है। और एसफाल्ट एट के गेम के भी जो भी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि ये भी मैंने फेस अनलॉक किया है, तो फेस अनलॉक के बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे कि अगर गेम, ठीक है, तो जैसे कि मैंने फेस अनलॉक करता हूँ तो मैं बता देता हूँ। ओके, तो जैसे कि गेम ओपन हो गई है, तो मैं अभी फ़िलहाल मुझे पासवर्ड डालना होगा गेम के अंदर। देखिए, तो अभी गेम ओपन हो जाती है। गेम को ओपन होने के लिए काफ़ी समय नहीं लगता है, game without any lag open होती है, ठीक है। और काफ़ी बेहतरीन गेम भी अगर ओपन हो जाती है, उसके जो भी व्यूज़ है, फीडबैक है, जैसे कि गेम के जो मैंने ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट किया तो आप आवाज़ भी सुन सकते हैं ब्लूटूथ के साथ, और बेहतरीन गेम के एक्सपीरियंस भी रहेंगे। अगर एक नॉर्मल यूज़र है जिसको गेमिंग एक्सपीरियंस भी चाहिए, प्लस यूसेज एक्सपीरियंस भी चाहिए और प्लस बैटरी बैकअप भी चाहिए, तो मैं डिवाइस आपको हाल ही में रिकमेंड करूँगा ज़रूर है। और इसमें आप कितने भी एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए इस डिवाइस के अंदर, और जो भी है कोई लैग, बिना कोई लैग के ओपन होता है इस डिवाइस के अंदर। जैसे कि हॉटस्टार है, फेसबुक है, स्काइप है, मल्टीपल एप्लीकेशन एक साथ ओपन कर सकते हैं। और इसमें बेहतरीन फीचर्स जैसे कि है वीडियो रिकॉर्डिंग है, जैसे कि देखिए अभी जैसे कि मैं बता देता हूँ, अगर ये ब्लूटूथ से आप काफ़ी सारे जो इनबिल्ट फंक्शनलिटी है, स्क्रीन रिकॉर्डर है, और इसमें बेस्ट बेस्ट अगर बात बताना चाहूँगा, क्योंकि मुझे जो बात लगी, अगर मुझे कोई स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट चाहिए मेरे डिवाइस के अंदर तो मुझे केवल एक ही चीज़ करनी है। कोई भी अगर मैं एप्लीकेशन ओपन करता हूँ, एप्लीकेशन ओपन करने के बाद अगर मुझे स्क्रीनशॉट चाहिए तो मुझे जो मेरी फिंगरप्रिंट है, प्राइस मुझे तीन बार प्रेस करनी होगी और ये फिंगर और जो भी है स्क्रीनशॉट आ जाता है मेरे डिवाइस के अंदर। तो काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस है डिवाइस के अंदर। तो अगर मैं मेरे इस्तेमाल से कहूँगा कि मेरे जो तीन हफ्ते के इस्तेमाल है, ये डिवाइस में लैग बिल्कुल भी नहीं होता है और डिवाइस काफ़ी अच्छा है परफॉर्मेंस के हिसाब से। अगर आपके यूसेज के ऊपर डिपेंड करता है कि मैं किस प्रकार का यूसेजेस करता हूँ इस डिवाइस के अंदर। ओके, और डिवाइस काफ़ी बेहतरीन है इसलिए क्योंकि इसकी कैमरा क्वालिटी भी काफ़ी बेहतरीन है। ओके, और काफ़ी बेहतरीन होने के मतलब कैमरा क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि डिवाइस के अंदर जो भी आप एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं को किसी भी तरीके से काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस देती है डिवाइस के अंदर। ठीक है, तो फिलहाल मेरे वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई कमेंट है, आपको कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी, तो आप मेरे कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट लिख सकते हैं। और ये मैंने जियो के साथ अटैच किया है डिवाइस के साथ, तो इसीलिए जियो पैसिफिक। और, और ज़रूर अगर आप कमेंट कीजिए, कोई भी आपको कोई ऑप्शन है, कोई क्वेरी है तो मैं आपको ज़रूर सॉल्व करना चाहूँगा। फिलहाल मेरे वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। मैं मेरी आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Till then bye bye, take care.